नमस्कार प्रिय मित्रों, शनि वक्री होने जा रहे हैं 30 जून को और 15 नवंबर तक रहने वाले हैं। लगभग डेढ़ सौ दिन का यह वक्री रहेंगे। और सबसे ज़्यादा ऐसी दो राशियां हैं जिसमें यह अकारक होते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होते हैं, क्योंकि जो उनकी लॉर्डशिप है कुछ ऐसे भावों की है जो हमारे जीवन में या तो हानि को दिखाते हैं या शत्रु की संभावना दिखाते हैं और मार्केश बनते हैं। तो ऐसी दो राशियां हैं जिनको सबसे ज़्यादा सावधानी रखने की ज़रूरत है और मैं हमेशा उन राशियों के लिए ज़्यादा बताता हूं जिनको सावधानी बरतने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसे समय में शनि नुकसान भी कर सकते हैं, क्योंकि दरिद्रता का कारक माना गया है। और शनि को <clears throat> यह भी बोला गया है कि जब भी वह आपके कर्मों का फल देंगे तो कर्मों के फलदाता हैं, तो कहीं ना कहीं कलयुग में हम सब जी रहे हैं तो कुछ ना कुछ ऐसे कर्म जरूर कर बैठते हैं जिससे हमें प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहली राशि आप समझ लीजिए, देखिए यहाँ पर चार नंबर राशि है, तो यहाँ यह कर्क राशि के लिए मैं बताने जा रहा हूं। अब कर्क राशि में यह सेवंथ लॉर्ड बन जाते हैं और एट्थ लॉर्ड बन जाते हैं। तो अब यहां पर शनि यहां पर कहीं पर हैं। अब यहां से शनि वक्री हो रहे हैं, तो वक्री होने पर कहते हैं शनि का जो बल है चार गुना बढ़ जाता है। और ये एक ऐसी पोजीशन है जहां पर पृथ्वी के सबसे पास होते हैं, तो उसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो बढ़ जाता है। तो यहां से जब वक्री एक राशि पीछे को भी आएंगे तो आने का मतलब यह है कि वक्रत्व होना, तो एक राशि पीछे जाना, तो यह सेवंथ हाउस को भी अफेक्ट करेंगे। ऑलरेडी एट्थ हाउस में थे, अब यहां पर वक्री हो रहे हैं तो मतलब यहां पर बहुत पावरफुल हो गए। तो एट्थ हाउस हमारे क्या है, जीवन में हमारे एट्थ हाउस दिखाता है आयु को, तो यहां पर हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, क्योंकि ऑलरेडी छह और आठ का संबंध यहाँ शनि का बन रहा है। अब शनि यहाँ कहीं प्रबल हो जाते हैं तो आपको स्वास्थ्य में हानि जरूर देंगे, जरूर देंगे, क्योंकि छह आठ का संबंध सीधा शनि का लग्न के साथ बन रहा है। दूसरा, यह अपनी राशि से पीछे वाली राशि का भी फल करेंगे। तो अगर मैं बोलूं तो ट्वेल्थ हाउस से षडाष्टक दोष बनेगा। अगर ट्वेल्थ हाउस से आप गिनेंगे तो ये अष्टम राशि आएगी, तो कहीं ना कहीं ट्वेल्थ से अष्टम आना मतलब ट्वेल्थ हाउस हमारा लीगल कॉम्प्लिकेशंस का है और हेल्थ का भी है। अगेन हॉस्पिटलाइजेशन पर पैसा खर्च करवाना और कहीं ना कहीं लीगल पर पैसा खर्च करवाना, तो आप लीगल पर ध्यान रखें। और यह स्पाउस का भाव भी है, तो कहीं ना कहीं day to day incomes, partnership में आप सफर कर सकते हैं और पर्सनल लाइफ में भी आप सफर कर सकते हैं, ऐसी संभावना दिखाता है। तो आपको इस समय में करना क्या है कि इन सब प्रॉब्लम्स से कुछ सॉल्यूशन, क्या सॉल्यूशन हो सकता है। देखिए, शनि का दान और शनि के मंत्र को सबसे ज्यादा तवज्जो दिया गया है, सबसे ज्यादा किए जाते हैं वैदिक ज्योतिष में। तो आप मंत्र कीजिए और दान कीजिए। दान में आप क्या कर सकते हैं, देखिए एट्थ हाउस हमारा जैसे मैंने आयु भाव को दिखाता है, हो सके तो शमशान घाट में जाकर कुछ कोशिश कीजिए, शमी का पौधा लगा दीजिए, पीपल का एक पेड़ लगा दीजिए, वृक्ष लगा दीजिए। समय की भी मांग है इस समय, गर्मी है तो यहाँ पर पीपल का वृक्ष लगा देंगे शमशान घाट में, तो उससे बड़े अच्छे आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। वहीं पर आप दान कर सकते हैं, शनि का काली वस्तुओं का दान कर सकते हैं, इससे आपको काफी रिलीफ मिलेगा। अब दूसरी राशि जो मैं बता रहा हूं, देखिए दूसरी राशि की अगर मैं बात करूं तो सिंह राशि है, अपने आप में बहुत ही नेतृत्व करने वाली राशि है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, यहाँ पर हो जाता है सिक्स्थ एंड सेवंथ लॉर्ड। तो सेवंथ में ऑलरेडी यहाँ पर Shani है, तो आपके सेवंथ हाउस को कहीं ना कहीं अफेक्ट करेंगे और आपके सिक्स्थ हाउस को करेंगे। तो यहाँ आप भी आपके लिए मार्केश बनते हैं, तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य का आप भी ध्यान रखें। षडाष्टक दोष बन रहा है, लीगल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, लीगल पे पैसा खर्च हो सकता है, साझेदारी में कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, जिसकी वजह से कोई ना कोई आपका लीगल हो जाएगा, लीगल होने की वजह से आपका धननाश होगा। तो इसको ध्यान रखें कि आपको अगर पार्टनरशिप के अंदर में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पर थोड़ा सा फ्लेक्सिबल हो जाए। फ्लेक्सिबल होने से हो सकता है आपकी पार्टनरशिप में उतनी प्रॉब्लम ना आए जितनी यहाँ पर Shani कर सकते हैं। Shani का यहाँ बल बढ़ने की वजह से अब ये छठे भाव के रिजल्ट भी देंगे। पराशरी ज्योतिष में छठे भाव में Shani का आना कहीं ना कहीं अच्छा माना गया है। तो यहाँ पर लेकिन यह आपके कर्ज को मुक्ति, कर्ज मुक्ति का कार्य तो करेंगे, लेकिन हेल्थ की प्रॉब्लम्स को मुझे नहीं लगता है यहाँ पर ठीक करने वाले हैं, क्योंकि षडाष्टक संबंध यहाँ पर Shani का बना हुआ है बारहवें भाव से। तो हेल्थ की प्रॉब्लम्स यहाँ पर नहीं खत्म होंगी। यहाँ पर रिलेशनशिप मामाओं के साथ जो आपके आ, मामा है उनके साथ बहुत अच्छी नहीं रहेगी। कहीं ना कहीं यह भाव मामाओं का भी है, मदर से, मदर के भाव से तीसरा भाव है। और अगर मैं बात करूं ट्वेल्थ सेवन्थ हाउस की, तो एट्थ का ट्वेल्थ है, तो जीवन में कोई बड़ा बदलाव हो सकता है। कोई आपको हो सकता है कि आपको स्थान परिवर्तन यहाँ होने को मिल जाए, करने को मिल जाए। अगर डे टू डे किसी इनकम में है, अगर आप इंटरेस्ट का काम करते हैं या कहीं ऐसा है जिसमें आप ब्रोकरेज से पैसा कमाते हैं, वो अफेक्ट हो सकता है, क्योंकि यहाँ डे टू डे इनकम का भाव भी है और डे टू डे इनकम में जब यह Shani वक्री होते हैं तो उसको अफेक्ट करते हैं। तो अब इलाज क्या है इसका? वैसे भी देखिए, क्योंकि सूर्य और Shani का कोई मेल नहीं है, यह अग्नि तत्व लग्न है और Shani और दोनों की एनर्जीज बिल्कुल डिफरेंट हैं, बिल्कुल नहीं मिलती हैं, दोनों अपने एक दूसरे के अधिशत्रु हैं, मतलब एक दूसरे के बहुत ज्यादा अपने बैर मानते हैं एक दूसरे से। और सबसे बड़ी बात जो इसमें है, सबसे बड़ी बात यह है कि सूर्य के साथ अगर Shani का कहीं लग्न कुंडली में जिस समय पैदा हुए थे, अगर षडाष्टक दोष बन रहा है, Shani की ऐसी स्थिति है जिसमें सूर्य और Shani का छह आठ का संबंध बन रहा है, तो फिर यहां पर आपको और ज्यादा सावधानी बरतने की जरूरत है। अब करना क्या है, देखिए सेवंथ हाउस और सिक्स्थ हाउस के यहाँ लॉर्ड बन रहे हैं, तो आप क्या करें, इस समय में आप दवाइयों का दान करना स्टार्ट करना है। अगर आप दवाइयों का दान करते हैं तो हेल्थ को सबसे पहले आपको बचाने की जरूरत है। तो हेल्थ तो आपको कहाँ करना है, किसी औषधालय में जहां पर फ्री दवाइयां दी जाती हैं, वहां पर कुछ ना कुछ दवाइयों का दान कर दें। और वैदिक मंत्र तो करने ही करने हैं आपको, साथ में छाया दान कर दें। छाया दान कैसे करते हैं, मिट्टी का बर्तन लाएं, उसमें अपना चेहरा देखें, तिल का तेल डालें और शनिवार को इस दौरान, इस पांच महीने जून से लेके नवंबर तक, तो इन जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, पांच महीने आप लगातार मंदिर में दान करते रहें।
इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। मंत्र जाप विशेष फल देते हैं ऐसे में, और ज्येष्ठ का महीना भी चल रहा है तो छाता भी दान करते रहें राहगीरों को जो रोड साइड पर बैठे हैं, कॉबलर्स हैं या कोई ऐसे लोग जो पानी बेचते हैं रोड साइड पर, या जिन्होंने अपने ठेले लगाए हुए हैं, उनको अगर आप छाता देंगे, आप उनकी छाया की आ, सुविधा करेंगे तो छाया पुत्र भी Shani को बोला गया है। तो ऐसा करने से Shani जो कुपित हैं वो उतना बुरा प्रभाव नहीं देंगे। बाकी कर्मों के फल दाता हैं तो जो आपने कर्म किए हैं उनके फल कहीं ना कहीं आपको देंगे, लेकिन जरूर बरसात में छाते लेने वाला काम हो जाएगा। ऐसा करें, आपको जरूर लाभ होगा। अगर यह आपको आ, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को आगे भी शेयर करें ताकि आप और लोग भी इसका लाभ उठा सकें।